C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का सत्रहवां सबक।
सबक नंबर सत्रह, HAMARE EK MASHOOR SCIENCEDAAN। सफ़ा नंबर एक सौ सात, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में जब बरतानवी हुकूमत ने बंगाल को मशरिक़ी और मगरिबी दो हिस्सों में बांटा तो लोग बिलबिला उठे। स्कूल में पढ़ने वाले बारह साल के एक लड़के मेघनाद साहा को जितना गुस्सा आया उतना शायद और किसी को नहीं आया। बंगाल को एक कराने की जिद्दोजहद करने वाले इनकलाबी नौजवानों के जो जत्थे बन रहे थे उनमें शामिल होने के लिए मेघनाद की उम्र बहुत कम थी, इसलिए उन्हें अपने गम व गुस्से के इजहार के लिए कोई और तरीक़ा इख्तियार करना था। उन्हें ऐसा मौका उस वक्त मिल सका जब ये ऐलान हुआ कि बंगाल का एक गवर्नर उनका स्कूल देखने आ रहा है। इस सख्त ताकीद के बावजूद कि गवर्नर के इस्तकबाल के लिए हर बच्चे को मौजूद होना चाहिए, साहा और उनके कुछ दोस्त उस दिन स्कूल नहीं आए जिस दिन गवर्नर को आना था। अगले दिन साहा और उनके दोस्तों के नाम स्कूल के रजिस्टर से काट दिए गए। साहा को अपने दोस्तों से ज़्यादा कीमत चुकानी पड़ी क्योंकि उन्हें उस वजीफ़े से भी हाथ धोना पड़ा जो उन्हें चंद महीने पहले मिलना शुरू हुआ था। एक Mashoor और मारूफ Sciencedaan बन जाने के बाद भी वतन परस्ती और कुर्बानी का ये जज्बा उनमें मौजूद रहा। वतन से मोहब्बत ने उन्हें कौम का मेमार भी बना दिया। उन्होंने आज़ाद हिंदुस्तान में न सिर्फ साइंस का मर्तबा ऊंचा करने की कोशिश की, बल्कि वो गरीबों की भलाई के लिए भी काम करते रहे। साहा सोलह अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को सेवराताली ज़िला ढाका में पैदा हुए, जो अब बांग्लादेश में है। उनके वालिद की एक मामूली सी परचून की दुकान थी, जिससे घर का खर्च मुश्किल से निकलता था। इसलिए वो चाहते थे कि उनका पांचवां बच्चा मेघनाद बचपन से ही घर के लिए कुछ कमाना शुरू कर दे। लेकिन मेघनाद के उस्तादों ने इसरार किया कि वो मेघनाद को तालीम ज़रूर दिलाएं, क्योंकि वो बहुत होनहार और ज़हीन तालिब इल्म थे। आखिर गांव से ग्यारह मील दूर एक बोर्डिंग स्कूल में उन्हें दाखिल करा दिया गया। सफ़ा नंबर एक सौ आठ।
कॉलेज की तालीम मुकम्मल करने के बाद साहा कलकत्ता यूनिवर्सिटी के साइंस कॉलेज में फिजिक्स के लेक्चरर हो गए। यहाँ उन्होंने फिजिक्स के मौज़ूआत पर बहुत सी किताबें पढ़ीं और उन्हें अच्छी तरह पढ़ाया भी। पढ़ाने के लिए अपने लेक्चर नोट्स तैयार करते हुए उनके सामने एस्ट्रोफिजिक्स का एक मसला आया। इसी मसले को हल करने की वजह से वो दुनिया भर में Mashoor हो गए। एस्ट्रोफिजिक्स सितारों की नौइयत, उनकी गर्मी, उनकी अंदरूनी बनावट और किन किन चीज़ों से मिलकर वो बने हैं वगैरह का मुताला करती है। साहा की उम्र उस वक्त मुश्किल से 25 साल थी। साइंसी दुनिया ने उनके काम को बहुत सराहा। साहा एक समाजी कारकुन भी थे। उन्होंने खुद भी गरीबी के दिन देखे थे, इसलिए उन्हें मुल्क के गरीब लोगों का हमेशा ध्यान रहता था। जब मुल्क तकसीम हुआ और मशरक़ी बंगाल से लोग भाग भाग कर इधर आने लगे तो उनको आबाद कराने में साहा ने बहुत काम किए। बचपन में अपने इलाके के सैलाब ज़दा लोगों को राहत पहुंचाने के काम में शरीक रहना भी उन्हें हमेशा याद रहा। उन्होंने गौर किया कि सैलाब क्यों और कैसे आते हैं और उन पर कैसे काबू पाया जा सकता है। इसके लिए बहुत से दरियाओं की वादियों के बारे में उन्होंने कई मंसूबे तजवीज़ किए। 16 फरवरी 1956 ईस्वी को उनका इंतकाल हुआ।
मानी याद कीजिए।
बरतानवी हुकूमत,
अंग्रेज़ी हुकूमत।
बिलबिला उठना मुहावरा,
बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाना, शदीद तकलीफ़ महसूस करना।
जत्थे,
जत्था की जमा, गिरोह।
इजहार,
ज़ाहिर करना।
इख्तियार करना, गवर्नर,
अपनाना। सूबे का सबसे बड़ा हाकिम।
ताकीद,
हुक्म, इसरार बार बार कहना।
वजीफ़ा,
स्कॉलरशिप, वो रकम जो अच्छे और ज़हीन बच्चों को तालीम के लिए मिलती है।
कीमत चुकाना मुहावरा,
नुकसान बर्दाश्त करना, बदला चुकाना।
हाथ धोना मुहावरा,
किसी चीज़ से महरूम होना।
वतन परस्ती,
अपने वतन से मोहब्बत करना।
मेमार,
तामीर करने वाला, बनाने वाला।
परचून की दुकान,
आम ज़रूरत की चीज़ों की दुकान, फुटकर चीज़ों की दुकान।
होनहार,
अक्लमंद, ज़हीन।
इसरार करना,
किसी बात पर ज़ोर देना।
बोर्डिंग स्कूल,
वो स्कूल जहाँ बच्चों के रहने और खाने का इंतज़ाम हो।
मौज़ूआत,
मौजू की जमा, मजमून।
मसला,
परेशानी, उलझन।
नौइयत,
किस्म।
सराहा,
पसंद किया, तारीफ़ की।
समाजी कारकुन,
जो समाज की भलाई के लिए काम करे।
तकसीम,
बंटवारा।
सैलाब ज़दा,
सैलाब का मारा हुआ।
मंसूबा।
प्लान, खाका।
सफ़ा नंबर 109। सोचिए और बताइए।
एक, बंगाल को बरतानवी हुकूमत ने कब और कितने हिस्सों में तकसीम किया था?
दो, अंग्रेज़ी गवर्नर की आमद पर मेघनाथ साहा और उनके दोस्तों ने अपने गम व गुस्से का इजहार किस तरह किया?
तीन, मेघनाथ साहा का वजीफा क्यों बंद हो गया था?
चार, मेघनाथ साहा के वालिद उन्हें क्यों नहीं पढ़ाना चाहते थे?
पाँच, मेघनाथ साहा का नाम दुनिया भर में किस काम की वजह से Mashoor हुआ?
छः, मेघनाथ साहा के उस्तादों ने उनकी तालीम को जारी रखने की क्या वजह बताई?
सात, तालीम मुकम्मल करने के बाद मेघनाथ साहा फिजिक्स के लेक्चरर कहाँ मुकर्रर हुए?
आठ, एस्ट्रोफिजिक्स में किन चीज़ों का मुताला किया जाता है?
नौ, साइंस के मैदान में काम करने के अलावा मेघनाथ साहा ने और क्या-क्या अहम काम किए?
सफ़ा नंबर 110। दिए हुए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
वतन परस्ती,
होनहार,
मसला,
नौइयत, मंसूबा,
मौजू। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
हुकूमत, मवाक़े,
हिस्सों, दोस्त,
कीमतें,
कुर्बानी,
अक़वाम।
उस्तादों,
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
नौजवान,
दोस्त,
आज़ाद,
भलाई,
मोहब्बत, गर्मी।
अंदरूनी, गौर करने की बात।
इनकलाब के लफ्ज़ी मानी है बहुत बड़ी तब्दीली या किसी चीज़ का पूरी तरह बदल जाना। इनकलाबी वो शख्स कहलाता है जो इनकलाब लाने में ज़ोर व शोर के साथ शरीक हो। इसीलिए हिंदुस्तान को अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद कराने की जिद्दोजहद में जो लोग पूरी ताकत के साथ शरीक थे और हिंदुस्तान को आज़ाद देखना चाहते थे, उन्हें इनकलाबी कहा जाता है।
अभी आप सुन रहे थे Apni Zaban भाग एक का सत्रहवां सबक। इसके बाद सबक अठारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.